नमस्कार, Ujjwal Lakshya यूट्यूब चैनल पर मैं नारायण प्रसाद देवांगन आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज के इस वीडियो क्लास में हम जानने वाले हैं कि मिलियन बिलियन ट्रिलियन क्या होता है, इसकी वैल्यू क्या होती है। यदि हम किसी को कहें कि कोई संख्या 30 मिलियन है, कितना है, 30 मिलियन है यदि हम कहते हैं, तो उसके मन में कन्फ्यूजन आ जाता है कि वास्तव में 30 मिलियन होता क्या है, वो हिसाब लगाने लग जाते हैं। लेकिन यदि हम यह कहें कि वह संख्या 3 करोड़ है, कितना है, 3 करोड़ है, तो वो आसानी से समझ जाते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हम जो है संख्या को भारतीय संख्या पद्धति के हिसाब से पढ़ते हैं, जिसमें इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार, लाख, दस लाख, करोड़, दस करोड़, अरब इस प्रकार से रहता है, जिसमें हम करोड़ से परिचित होते हैं, इस कारण 3 करोड़ को आसानी से समझ गए। लेकिन जब इसी को 30 मिलियन कहा गया तो हम नहीं समझ पाए, क्योंकि यहाँ पर हम मिलियन बिलियन ट्रिलियन से परिचित नहीं है। तो आज के वीडियो क्लास में आप इससे परिचित होंगे, मिलियन बिलियन ट्रिलियन होता क्या है, उसकी वैल्यू कितनी होती है, इस पर परिचित होंगे। इसके साथ ही साथ कोई भी संख्या होता है, जैसे कि हम संख्या लिख दी है, इस प्रकार से हमने संख्या लिख दी है, तो इस संख्या को भारतीय संख्या पद्धति के हिसाब से कितना पढ़ा जाएगा, अर्थात कितना होगा ये, और इसे हम मिलियन बिलियन में कितना पढ़ेंगे, यह भी हम सीखेंगे। देखिए, इस संख्या को जो है भारतीय संख्या पद्धति से यदि आपको पढ़ना है या फिर अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति से पढ़ना है, तो केवल एक अल्प विराम का खेल होता है। इस अल्प विराम के हिसाब से ही आप संख्या को दोनों प्रकार से पढ़ सकते हैं। इसका लगाने का तरीका आपको आना चाहिए, फिर बहुत आसान हो जाता है। तो आज की वीडियो क्लास में हम यही सब बताने वाले हैं। दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Ujjwal Lakshya, जिसमें नवोदय की बहुत अच्छे से तैयारी होती है। ये जो टॉपिक है नवोदय विद्यालय के लिए भी है, तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। आप सबसे पहले जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए और जो है वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कीजिएगा। तो चलिए जो है इसके आगे का हम पढ़ते हैं। तो यहाँ पर मैंने कुछ संख्याएं लिखा है और इन संख्याओं को जो है हम भारतीय संख्या प्रणाली के आधार पर पढ़ेंगे और अंतर्राष्ट्रीय संख्या प्रणाली के आधार पर पढ़ेंगे। अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति में कौन-कौन से शब्द होते हैं इसको भी ध्यान देना। सबसे पहले हम जानते हैं भारतीय संख्या पद्धति के हिसाब से ये संख्याएं कितनी कितनी हैं। यदि हम इसको पढ़ना चाहें तो ये हो जाएगा इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख। तो ये जो है 10 लाख है, कितना है, 10 लाख है, कौन सा, यहाँ पर, ठीक है। उसी प्रकार इसको पढ़ेंगे तो इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़, दस करोड़। यह जो है कितना है, 10 करोड़ है, ठीक है, क्योंकि 10 करोड़ के स्थान पर देख सकते हैं यहाँ पर है। अब यहाँ पर देख सकते हैं इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़, दस करोड़, अरब, दस अरब। तो यहाँ पर देख सकते हैं यह जो है 10 अरब है, कितना है, 10 अरब है, ठीक है, ये 10 अरब है। उसके बाद इसको पढ़ेंगे तो इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़, दस करोड़, अरब, दस अरब, खरब, दस खरब। तो इसकी जो वैल्यू है भारतीय संख्या पद्धति से ये जो है 10 खरब है, ठीक है।
अब इसको यदि हम पढ़ना चाहें, यहाँ तक तो पढ़ना आसान हुआ क्योंकि हमने इकाई दहाई का यूज़ किया। अब इसको यदि पढ़ना चाहें तो इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख करोड़। अब यहाँ पर ये तो एक करोड़ है, लेकिन बाकी को पढ़ने में थोड़ी सी समस्या होती है। इसके लिए हम क्या करते हैं, अल्पविराम का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं? अल्पविराम का। तो भारतीय संख्या पद्धति में जो है, इंडियन नंबर सिस्टम में जो है, पहले तीन अंकों के बाद आप अल्पविराम लगाएंगे इस प्रकार से, ठीक है। ये उसके बाद दो दो अंकों, पहले तीन अंकों के बाद, फिर दो अंकों के बाद, फिर दो अंकों के बाद, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये जो तीनों अंक है वो जो है इकाई दहाई सैकड़ा को बताता है। उसके बाद यहाँ पर जो दो अंकों की जोड़ी बनी ये बताता है हजार को, किसमें? भारतीय संख्या प्रणाली में, समझिएगा। उसके बाद ये जो दोनों अंक है वो बताता है लाख को, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, तो यहाँ पर ये हजार वाला खंड हुआ, ये लाख वाला खंड हुआ और ये करोड़ वाला हुआ। तो हम इसको पढ़ेंगे एक करोड़ चौबीस लाख पचास हज़ार छः सौ अठहत्तर, ठीक है। हम किस पर बात कर रहे हैं अभी? भारतीय संख्या प्रणाली पर, अभी मिलियन की बात नहीं कर रहे हैं। उसी प्रकार इसको यदि पढ़ेंगे तो ये आप देख सकते हो, पहले तीन अंकों के बाद अल्पविराम लगाएंगे, यहाँ दो अंकों के बाद अल्पविराम, फिर दो अंकों के बाद अल्पविराम, फिर दो अंकों के बाद अल्पविराम। तो यहाँ हो जाएगा, ये हो जाएगा सैकड़ा तक का खंड, ये हजार का खंड, ये लाख का, ये करोड़ का और ये अरब का। तो चार अरब कितना है ये? चार अरब, यहाँ पर तिरपन है, तो चार अरब तिरपन करोड़ बैसठ लाख सत्तर हज़ार आठ सौ चौंतीस यह है, ठीक है। हमने क्या किया, इसको पढ़ने के लिए अल्पविराम का प्रयोग किया। अल्पविराम भारतीय संख्या पद्धति के लिए क्या होता है, पहले तीन अंक, उसके बाद दो दो अंक। अब हम समझते हैं कि मिलियन बिलियन ट्रिलियन को किस प्रकार से पढ़ा जाता है। तो देखिए, इसको हम यदि अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति के हिसाब से पढ़ें तो अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति में सबसे पहले आप अल्पविराम लगाइए। अल्पविराम क्या होता है, कैसे लगाएंगे? शुरू के तीन अंकों के बाद इकाई दहाई सैकड़ा, एक अल्पविराम लगा, उसके बाद फिर तीन अंकों के बाद, ठीक है, यहाँ तीन अंक, फिर तीन अंक के बाद, उसके बाद जितना बचा उसको छोड़ दीजिए और रहेगा तीन अंक तो और लगाएंगे, आगे बहुत सारे उदाहरण है, क्लियर होते जाएगा। तो यहाँ पर ये जो तीनों हैं वो बताता है इकाई दहाई सैकड़ा, और ये जो तीनों हैं ये बताता है हजार को। इसमें जो है तीन तीन का जोड़ा रहता है, यहाँ पर देख सकते हैं दो दो की जोड़ी थी, यहाँ पर तीन तीन का है। और उसके बाद यहाँ पर आ जाता है मिलियन। तो ये सैकड़ा तक का हुआ, इकाई दहाई सैकड़ा, फिर हजार हुआ और ये हुआ यहाँ पर मिलियन। तो इसका जो मान है वो है एक मिलियन, यही जो है एक मिलियन है। आप देख सकते हो एक मिलियन बराबर दस लाख होता है।
जो एक मिलियन है इसकी वैल्यू दस लाख होता है। ये भारतीय संख्या प्रणाली में है और ये जो है अंतर्राष्ट्रीय संख्या प्रणाली में है और हमने यहाँ पर फिगर को लिखा है। अब इसको यदि पढ़ें तो यहाँ पर क्या करेंगे, तरीका वही रहेगा, पहले तीन तीन अंकों के बाद अल्पविराम लगाएंगे, एक अंक, दो अंक, तीन अंक, एक अंक, दो अंक, तीन अंक, एक अंक, दो अंक, तीन अंक, आगे कुछ नहीं है तो नहीं लगाएंगे। अब इसको पढ़ेंगे तो ये क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ये सैकड़ा तक का है, ये हज़ार है, ये मिलियन है। अब देखो मिलियन में कितना है, मिलियन में सौ है, तो इसका मान हो जाएगा सौ मिलियन। कितना हो जाएगा, सौ मिलियन। क्लियर है, समझ में आ रहा है। अब उसके बाद इसको देखते हैं तो तीन अंकों के बाद लगाएंगे, फिर तीन अंकों के बाद, फिर तीन अंकों के बाद, तो ये हो जाता है हजार, सॉरी सैकड़ा तक का, ये हजार, ये हो जाएगा मिलियन, और उसके बाद आता है बिलियन। पहले आता है सैकड़ा तक का, उसके बाद हज़ार जिसमें एक हज़ार, दस हज़ार, सौ हज़ार का रहता है। उसके बाद देख सकते हो ये मिलियन का हुआ, तीन अंक मिलियन के लिए। उसके बाद आता है बिलियन का, तो बिलियन में देख सकते हो दस है तो इसका मान हो जाएगा दस बिलियन। कितना हो जाएगा, दस बिलियन। तो यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर दस अरब है, दस अरब बराबर दस बिलियन, तो एक अरब बराबर एक बिलियन होता है। अब यहाँ पर इसको देखेंगे तो देख सकते हो यहाँ पर तीन अंक, फिर तीन अंक, फिर तीन अंक, फिर तीन अंक, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, सैकड़ा तक का, ये हजार, ये मिलियन, ये बिलियन, और बिलियन के बाद आता है ट्रिलियन। तो यहाँ पर हो गया एक ट्रिलियन। क्या हो गया, एक ट्रिलियन। तो यहाँ पर देख सकते हो एक ट्रिलियन की जो वैल्यू है दस खरब के बराबर है। अगर भारतीय संख्या पद्धति में पढ़ें तो दस खरब और अंतर्राष्ट्रीय में पढ़ें तो एक एक ट्रिलियन, ठीक है। तो यहाँ पर ट्रिलियन कैसे हुआ, पहले हजार, पहले सैकड़ा, सॉरी पहले सैकड़ा, फिर हजार, फिर मिलियन, फिर बिलियन, फिर ट्रिलियन। आपकी उंगली बहुत काम करती है। देखो ये तीन है ना, एक दो तीन, यहाँ पर तीन खंड बने हुए हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति के लिए मान लीजिए ये, ये जो तीनों हैं, पहला सैकड़ा तक के लिए है, ये हो जाएगा हज़ार के लिए जिसमें तीन अंक है, इसमें जो तीन अंक है वो हो जाएगा मिलियन के लिए, ये बिलियन के लिए और ये ट्रिलियन के लिए, ठीक है। तो इस प्रकार से आप पांच उंगली से भी इसको समझ सकते हैं। ये, ये तीनों जो है सैकड़ा के लिए, ये हज़ार के लिए, ये मिलियन, ये बिलियन और ट्रिलियन। तो यहाँ पर आप समझ गए कि एक मिलियन, एक बिलियन, एक ट्रिलियन का जो कॉन्सेप्ट है, समझ गए कि कैसे प्रकार से पढ़ना है। तीन तीन का आपको कौन वो बनाना है, अल्पविराम लगाना है, तीन तीन अंश, तीन तीन अंकों के बाद, तीन अंकों के बाद अल्पविराम, तीन अंकों के बाद अल्पविराम, तो उससे जो है पढ़ना आसान हो जाता है।
अब इसके बाद इस संख्या को जो यहाँ पर अलग-अलग फिगर में है इसको भी पढ़ना चाहें तो क्या करेंगे, इसमें भी हम क्या लगाएंगे, अल्पविराम लगाएंगे। तो यहाँ पर जो पहले लिखा था उसको मैं मिटा रहा हूँ, अब यहाँ पे हम अल्पविराम लगाएंगे, ठीक है। तो ये छः था, ये सात था, तो हम तीन अंकों के बाद लगाएंगे, एक दो तीन, एक दो तीन। तो यहाँ पर देख सकते हो ये हुआ सैकड़ा तक का, ये हज़ार का और ये मिलियन का। तो बारह मिलियन चार सौ पचास हज़ार छः सौ अठहत्तर, ये कितना है, बारह मिलियन चार सौ पचास हज़ार, कितना, चार सौ पचास हज़ार, उसके बाद छः सौ अठहत्तर। अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति में लाख करोड़ नहीं होता, सैकड़ा हज़ार होता है, उसके बाद सीधा सीधा मिलियन बिलियन ट्रिलियन होता है। उसी प्रकार यदि हम इसको पढ़ें तो इसका अल्पविराम पहले मिटाते हैं, ये भारतीय संख्या पद्धति से था, तो ये हो जाएगा यहाँ पर तीन अंक, यहाँ पर तीन अंक, यहाँ पर तीन अंक। तो आप देख सकते हो ये सैकड़ा हुआ, ये हज़ार हुआ, ये मिलियन हुआ और ये हो गया बिलियन हो गया। तो बिलियन में देख सकते हो चार है तो चार बिलियन, मिलियन में है पाँच सौ छत्तीस तो पाँच सौ छत्तीस मिलियन, चार बिलियन पाँच सौ छत्तीस मिलियन, बोलते जाइए चार मिलियन पाँच सौ छत्तीस बिलियन दो सौ सत्तर हज़ार आठ सौ चौंतीस। कितना, चार बिलियन पाँच सौ छत्तीस मिलियन दो सौ सत्तर हज़ार आठ सौ चौंतीस। अब इसको भी पढ़ते हैं तो तीन अंकों के बाद यहाँ पर अल्पविराम लगाते जाएंगे और पढ़ते जाएंगे। तो ये हो जाएगा कितना, सैकड़ा तक का खंड है, ये हज़ार का खंड है, ये मिलियन का खंड है और ये बिलियन का खंड है और ये ट्रिलियन का है। तो इसकी जो वैल्यू है एक ट्रिलियन, कितना, एक ट्रिलियन दो सौ चौंतीस बिलियन पाँच सौ सड़सठ मिलियन आठ सौ नब्बे हज़ार एक सौ बारह, ये इस प्रकार से है। तो हमने इस वीडियो क्लास में देखा कि मिलियन बिलियन ट्रिलियन को किस प्रकार से हम समझ सकते हैं। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, कोई भी संख्या लिख दीजिए, उसमें तीन तीन अंकों के बाद अल्पविराम लगा दिए। पहला जो खंड आता है वो सैकड़ा तक का, उसके बाद हज़ार का, उसके बाद मिलियन, फिर बिलियन, फिर ट्रिलियन, ठीक है। और उसको जो है भारतीय संख्या पद्धति में बदलना है तो अल्पविराम को पहले तीन अंकों के बाद लगाइए, जैसे कि, जैसे कि इसको ले लेते हैं ना, जैसे कि हम इसको लेते हैं, इसको हम भारतीय संख्या पद्धति में पढ़ेंगे तो पहले तीन अंकों के बाद, फिर दो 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 अंकों के बाद। अब ये हो जाएगा भारतीय संख्या पद्धति में सैकड़ा तक का, ये हज़ार, ये लाख, ये करोड़, ये अरब, ये खरब। तो बारह खरब चौंतीस अरब छप्पन करोड़ अठहत्तर लाख नब्बे हज़ार एक सौ बारह। तो इस प्रकार से बदल सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। आने वाले क्लास में हम इससे संबंधित अलग-अलग प्रश्न लेकर आएंगे, जिसमें जो है आपको और अच्छे से अभ्यास करने को मौका मिलेगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, जुड़े रहिएगा Ujjwal Lakshya यूट्यूब चैनल से। नमस्कार।